ये दस तरीकों से पता लगाओ कि आपके सहध असली है या नकली नमर वन सबसे पहले एक सहध के अंदर माचीस के तीली को अच्छे से डुबो और फिर उसको जलाने की कोशिस करो अगर जल्दी से जल जा तो समझ लो सहध असली है नमर फूर कभी भी देखो असली सहध के उपर मक्या नहीं बैठती है क्योंकि मक्या देखो मधुमक्या से डरती है नमबर फाइब असली सहथ कभी भी पानी के अंदर घुलता नहीं है वो सहथ जाकर देखो नीचे बैठ जाता अगर जो तुरंथ धूल जाता तो समझ लो नकली सहथ है नमबर शिक्स एक्स नोट लो उसके उपर सहथ डालो यही अगर नकली सहथ के साथ करोगे तो उसका स्वाद उर्थ सब बदल जाता है नमबर 9 सहथ को ब्रेट के उपर डाल कर देखो अगर सहथ अंदर चले जा तो समझ लेना कि सहथ नकली है और कुछ लों कहते हैं कि असली सहथ में पानी डालके गुमाओगे तो च्छत्य जैसा बन जाता है दरसर यह बात गलत है क्योंकि यह देखो नकली में भी च्छत्य जैसा बन जाता है